Brought to you by Tecno Spark twenty series smartphones.
I'm superhuman.
Bangladesh की Sheikh Hasina सरकार ने भारत विरोधी कट्टरवादियों को मुंह पर तमाचा मारकर पूरे भारत को गदगद कर दिया। दरअसल बांग्लादेश को भारत ने आजादी दिलाई पाकिस्तान से, और ये बात पूरे बांग्लादेशियों को पता है, लेकिन वो कहते हैं ना कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, और यही हुआ बांग्लादेश में। बांग्लादेश में भी भारत विरोधी ताकत है जिनकी सोच पाकिस्तान से मिलती है। वो ये चाहते हैं कि भारतीय चीजों का बहिष्कार हो, लेकिन वो भूल गए कि इस वक्त बांग्लादेश की कुर्सी पर Sheikh Hasina बैठी हैं, जो भारत को अपना बड़ा भाई मानती हैं। अब Sheikh Hasina बांग्लादेश की मुख्य विपक्षी पार्टी के नेताओं की ओर से चलाई जा रही भारत विरोधी मुहिम के बीच भारत से पचास हजार टन प्याज आयात करेंगी। हसीना सरकार की आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने इस संबंध में वाणिज्य मंत्रालय के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। इस बैठक की अध्यक्षता वित्त मंत्री अबुल हसन अली ने की थी। Sheikh Hasina सरकार का ये कदम इसलिए भी अहम हो जाता है क्योंकि बांग्लादेश की मुख्य विपक्षी पार्टी बी एन पी और उसके सहयोगी दल के नेता वहां भारत के प्रभाव को खत्म करने के लिए वहां India Out CAMPAIGN चला रहे हैं। इसके तहत वो बांग्लादेश में भारतीय चीजों को बहिष्कार करने की अपील कर रहे हैं। हाल ही में बी एन पी के नेता रूहुल कबीर रिजवी ने कश्मीरी शॉल को जला दिया था, जिसके बाद बांग्लादेश की प्रधानमंत्री Sheikh Hasina ने उन पर निशाना साधते हुए कहा था कि क्या वे भारतीय मसालों के बिना खाना खा सकते हैं। जब वे यानी विपक्षी पार्टी के नेता अपने पार्टी कार्यालय के सामने अपनी पत्नियों की भारतीय साड़ियां जलाएंगे, तब ये साबित होगा कि वे वास्तव में भारतीय उत्पादों का बहिष्कार करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। अब ये तो था Sheikh Hasina का वो बयान जिसे सुनकर पूरे भारत सहित पूरी दुनिया में उनकी प्रशंसा हो रही। अब बात उस डील की करें जिससे बांग्लादेश की विपक्षी पार्टी को झटका लगा। दरअसल बांग्लादेश की न्यूज वेबसाइट के मुताबिक वाणिज्य मंत्रालय की एक सरकारी संस्था trading corporation of Bangladesh G to G आधार पर भारत के नेशनल कोऑपरेटिव एक्सपोर्टर्स लिमिटेड से प्याज आयात करेगा। हालांकि प्याज की कीमत क्या होगी इसका अभी खुलासा नहीं किया गया। कैबिनेट डिवीजन के एडिशनल सेक्रेटरी का कहना है कि भारत से प्याज आयात की मंजूरी के बाद ये प्रस्ताव कैबिनेट समिति के पास भेजा जाएगा। उस समय प्याज की दर का खुलासा किया जा सकता है। बता दें, भारत प्याज निर्यात पर प्रतिबंध लगाए हुए है, लेकिन बांग्लादेश और यू ए ई के लिए छूट देते हुए रमजान और ईद से पहले प्याज निर्यात की अनुमति दे दी थी। भारत सरकार के वाणिज्य मंत्रालय के अनुसार भारत सरकार ने नेशनल कोऑपरेटिव एक्सपोर्ट लिमिटेड के माध्यम से संयुक्त अरब अमीरात और बांग्लादेश को चौसठ हजार टन प्याज के निर्यात की अनुमति दी थी। बांग्लादेश को जहां पचास हजार टन प्याज के निर्यात की अनुमति मिली है, वहीं संयुक्त अरब अमीरात को चौदह हजार टन प्याज के निर्यात की अनुमति दी गई है।
खैर, जिस तरह से Sheikh Hasina की सरकार ने ये कदम उठाया, उसके बाद क्या करेगी बांग्लादेश की विपक्षी पार्टी, ये देखने लायक होगा। आपका क्या कुछ कहना है बांग्लादेश में छिड़े भारत विरोधी कैंपेन को लेकर, कमेंट कर कर जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.